कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय अर्थात KGBV, KGBV की संरचना, प्रवेश हेतु प्राथमिकता निर्धारण, KGBV द्वारा प्रदत्त सुविधाएं, स्टाफ व्यवस्था एवं संबलन समिति। KGBV के बारे में यहाँ आपको संपूर्ण जानकारी मिलेगी। मित्रों, आप पूरा वीडियो जरूर देखें। यदि आप पहली बार मेरे इस चैनल पर हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब वाले बटन को दबाएं और बेल का आइकन को भी दबाएं ताकि आप मेरे नई वीडियो के अपडेट्स प्राप्त कर पाएँ। तो शुरू करते हैं आज KGBV के बारे में संपूर्ण जानकारी, कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय के बारे में संपूर्ण जानकारी। KGBV Kasturba Gandhi Balika Vidyalaya Bharat सरकार द्वारा जुलाई अगस्त 2004 में KGBV की स्थापना की गई। एसएसए के अंतर्गत सर्व शिक्षा अभियान के अंतर्गत 1 अप्रैल 2007 से KGBV संचालित है। भारत के 27 राज्यों के 2578 शैक्षिक रूप से पिछड़े ब्लॉकों में ये संचालित हो रहे हैं। KGBV की स्थापना की बात करें तो KGBV की स्थापना की गई है भारत सरकार द्वारा जुलाई अगस्त 2004 में, लेकिन एसएसए सर्व शिक्षा अभियान द्वारा 1 अप्रैल 2007 से ये KGBV संचालित हो रहे हैं और भारत के 27 राज्यों के 2578 शैक्षिक रूप से पिछड़े ब्लॉकों में ये संचालित हो रहे हैं। बात करते हैं Rajasthan की। Rajasthan में वर्तमान में 200 KGBV है। Rajasthan में 200 कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय संचालित हो रहे हैं। इनमें 186 और 14, इनके बारे में यहाँ डिटेल से पढ़ेंगे। शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े ऐसे विकासखंड 186 विकासखंड जिनकी ग्रामीण महिला साक्षरता दर राष्ट्रीय महिला साक्षरता दर से 46.13% कम है तथा जेंडर गैप राष्ट्रीय औसत से 21.59% अधिक है। ऐसे शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े 186 विकासखंडों में KGBV संचालित हो रहे हैं। 14 ऐसे शहरी क्षेत्र जिनमें अल्पसंख्यक 20% से अधिक निवास करते हैं, वहां पर KGBV संचालित हो रहे हैं। बात कर रहे हैं हम Rajasthan में KGBV की, तो Rajasthan में 200 KGBV संचालित हो रहे हैं। 186 Rajasthan में ऐसे शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े 186 विकासखंड है जिनमें ग्रामीण महिला साक्षरता दर राष्ट्रीय महिला साक्षरता दर से 46.13% कम है तथा जेंडर गैप राष्ट्रीय औसत से 21.59% अधिक है, वहां KGBV संचालित हो रहे हैं। ठीक है, 14 ऐसे शहरी क्षेत्र हैं जिनमें अल्पसंख्यक 20% से अधिक हैं, वहां KGBV संचालित हो रहे हैं।
KGBV की संरचना किस प्रकार से निर्धारित की गई है? भारत में तीन प्रकार के मॉडल तैयार किए गए हैं, मॉडल प्रथम, मॉडल द्वितीय और मॉडल तृतीय। Rajasthan में केवल मॉडल प्रथम और मॉडल तृतीय ही संचालित हो रहे हैं। मॉडल प्रथम की बात करें तो Rajasthan में 178 KGBV मॉडल फर्स्ट के अंतर्गत संचालित हो रहे हैं। इनमें 176 ऐसे KGBV हैं जिनमें 100-100 बालिकाएं अध्ययनरत हैं तथा दो ऐसे KGBV हैं जिनमें 150 150 बालिकाएं अध्ययनरत हैं तथा प्रथम प्रकार के जो मॉडल हैं उनका संचालन 16 सदस्यीय एसएमसी समिति द्वारा किया जाता है। एसएमसी समिति संबंधित मैंने एक अलग वीडियो बनाया है, आप वहां जाकर प्लेलिस्ट में जाकर एसएमसी संबंधित वीडियो भी देख सकते हैं। तो प्रथम मॉडल की बात करें तो Rajasthan में 178 KGBV प्रथम मॉडल के तहत संचालित हो रहे हैं, जिनमें 176 ऐसे KGBV हैं जिनमें 100-100 बालिकाएं अध्ययनरत हैं तथा दो ऐसे KGBV हैं जिनमें 150-50 बालिकाएं अध्ययनरत हैं तथा एसएमसी समिति द्वारा, जिनमें 16 सदस्यीय एसएमसी समिति होती है, उसके द्वारा इसका संचालन किया जाता है। बात करते हैं मॉडल तृतीय की। Rajasthan में 22 ऐसे KGBV हैं जो मॉडल तृतीय के अधीन है, मॉडल तृतीय से संचालित हो रहे हैं। इनमें 11 ऐसे KGBV हैं जिनमें 50-50 बालिकाएं अध्ययनरत हैं तथा 11 ऐसे KGBV हैं जिनमें 100-100 बालिकाएं अध्ययनरत हैं। मॉडल तृतीय के तहत 22 KGBV आते हैं, जिनमें 11 ऐसे हैं जिनमें 50-50 बालिकाएं अध्ययनरत हैं तथा 11 ऐसे जिनमें 100-100 बालिकाएं अध्ययनरत हैं। बात करते हैं इनका संचालन कौन क्या कौन करता है। 10 सदस्यीय छात्रावास प्रबंधन समिति इसका संचालन करती है। 10 सदस्यीय छात्रावास प्रबंधन समिति होती है जो मॉडल तृतीय KGBV का संचालन करती है। इनमें जो अध्यक्ष होता है वो होता है अभिभावक। इस समिति का जो अध्यक्ष होता है वह अभिभावक होता है तथा सचिव होता है प्रतिनियुक्त अध्यापक। और इस 10 सदस्यीय छात्रावास प्रबंधन समिति में 50% महिलाएं होती हैं, या कह सकते हैं 6 अभिभावक इसमें लेने बहुत जरूरी हैं। तो मॉडल प्रथम की बात करें 178, मॉडल तृतीय 22, एक सौ छिहत्तर, अठहत्तर में एक, एक सौ अठहत्तर में एक सौ छिहत्तर ऐसे हैं जिनमें सौ सौ बालिकाएं हैं और दो ऐसे हैं जिनमें एक सौ पचास, एक सौ पचास बालिकाएं हैं और एसएमसी समिति द्वारा संचालन किया जाता है। मॉडल तृतीय की बात करें तो 22 ऐसे हैं जो मॉडल तृतीय के तहत संचालित हो रहे हैं, 11 ऐसे हैं जिनमें 50-50 बालिकाएं और 11 ऐसे हैं जिनमें 100-100 बालिकाएं हैं और 10 सदस्यीय छात्रावास प्रबंधन समिति द्वारा इसका संचालन किया जाता है। अध्यक्ष होता है अभिभावक, सचिव होता है प्रतिनियुक्त अध्यापिका। तो ये Rajasthan में संचालित होने वाले KGBV हैं।
KGBV में प्रवेश हेतु प्राथमिकता निर्धारण किस प्रकार किया गया है? पहले एससी वर्ग की बालिकाएं, इनमें भी वो बालिकाएं जो सिर पर मैला ढोती हैं, सिर पर मैला ढोने वाली बालिकाओं को यहाँ पर प्राथमिकता दी गई है। इसके बाद एसटी वर्ग की बालिकाएं, ओबीसी वर्ग की बालिकाएं, अन्य पिछड़ा वर्ग की बालिकाएं, अल्पसंख्यक वर्ग की बालिकाएं, फिर गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाली बालिकाएं, ऐसी बालिकाएं जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही हैं, और बड़ी उम्र की वे बालिकाएं इसके अंतर्गत आती हैं जो विद्यालय में नामांकित नहीं है, जिनका विद्यालय में नाम नहीं है, विद्यालय में नामांकित नहीं है तथा किसी कारणवश प्रारंभिक शिक्षा पूर्ण नहीं कर सकी हैं। ऐसी बालिकाएं जो गरीब रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही है, जो विद्यालय में नामांकित नहीं है तथा किसी कारणवश प्रारंभिक शिक्षा उन्होंने पूरी नहीं की है। पलायन करने वाली बालिकाएं, वे बालिकाएं जो पलायन करती रहती हैं, तो ये KGBV में प्रवेश हेतु प्राथमिक निर्धारण किया गया है। अब हम इनकी प्राथमिकता निर्धारण को डिटेल में समझेंगे। Rajasthan में 200 KGBV संचालित हो रहे हैं, ठीक है। इनमें 5% सीटें CWSN वर्ग के बच्चों के लिए आरक्षित है। ऐसे बच्चे जो CWSN विकलांग की, की कोटि में आते हैं उनके लिए 5% सीटें आरक्षित हैं। एक सौ छियासी KGB में KGBV की बात करें तो एक सौ छियासी KGBV ऐसे हैं जिनमें 75% सीटें SC और ST के लिए आरक्षित हैं तथा 25% सीटें यह OBC, अल्पसंख्यक वर्ग वर्ग और जनरल वर्ग के लिए आरक्षित हैं। 14 KGBV ऐसे हैं जिनमें 75% सीटें सीधे ही अल्पसंख्यक वर्ग के लिए आरक्षित है। Rajasthan में 14 KGBV ऐसे हैं जिनमें 75% सीटें तो अल्पसंख्यक वर्ग के लिए आरक्षित है ही, अल्पसंख्यक वर्ग नहीं मिलने पर 25% सीटें क्रम से SC, ST, OBC और BPL, इस प्रकार से ये आरक्षण दिया गया है। हम बात कर रहे हैं यहाँ पर KGBV में प्रवेश हेतु प्राथमिकता निर्धारण की। अभी मैंने आपको बताया था कि KGBV में प्रवेश हेतु प्राथमिक निर्धारण किस प्रकार से किया गया है। पहले एससी वर्ग की ऐसी बालिकाएं जो सिर पर मैला ढोती हैं, फिर एसटी वर्ग की, फिर ओबीसी वर्ग की, फिर अल्पसंख्यक वर्ग की, और फिर ऐसी बालिकाएं जो गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन कर रही है। फिर इसके बाद आती है पलायन करने वाली बालिकाएं।
तो यहाँ हम बात कर रहे हैं 200 KGBV Rajasthan में संचालित हो रहे हैं, जिनमें 5% सीटें तो CWSN वर्ग के बच्चों के लिए आरक्षित हैं, जो विकलांग की कोटि में आते हैं। एक सौ छियासी KGBV की बात करें तो एक सौ छियासी KGBV हैं, इनमें 75% सीटें यह SC और ST वर्ग के लिए आरक्षित हैं। 25% सीटों की बात करें तो यह OBC, अल्पसंख्यक तथा जनरल कैटेगरी के लिए आरक्षित है। 14 KGBV ऐसे हैं जिनमें 75% सीटें सीधे सीधे अल्पसंख्यक वर्ग के लिए आरक्षित की गई हैं तथा 25% सीटें अल्पसंख्यक वर्ग के नहीं मिलने पर फिर कैटेगरी से SC, ST, BPL, OBC के लिए आरक्षित की गई हैं। KGBV द्वारा प्रदत्त सुविधाएं कौन कौन सी हैं? सभी बालिकाओं को आवास की व्यवस्था उपलब्ध करवाती हैं, दोनों समय भोजन और नाश्ते की व्यवस्था, विद्यालय ड्रेस, स्वेटर, जूते आदि उपलब्ध करवाती हैं, बुक्स यानी पुस्तकें और शिक्षण सामग्री प्रति माह सौ रुपये STDR अर्थात स्पेशल टर्म डिपॉजिट रिसीट, यह राशि बालिकाओं के निजी बचत खाते में दी जाती है प्रति माह, स्पेशल टर्म डिपॉजिट रिसीट, तो यह राशि बालिकाओं के निजी निजी बचत खाते में जमा की जाती है। इसके अलावा फर्नीचर, उपकरण, खेल सामग्री, फ्रिज, टीवी, कूलर से सुसज्जित इनको भवन प्राप्त होता है। समृद्ध पुस्तकालय और टेलीफोन इंटरनेट की व्यवस्था उपलब्ध होती है। कंप्यूटर, अंग्रेजी सीखने और अन्य व्यावसायिक प्रशिक्षणों की व्यवस्था भी यहाँ पर की जाती है। तो ये KGBV द्वारा प्रदत्त कुछ सुविधाएं हैं जो बालिकाओं को प्रदान की जाती हैं। बात करते हैं ब्लॉक स्तर पर KGBV प्रवेश एवं संबलन समिति। इसका अध्यक्ष होता है BEEO, वर्तमान में इसका अध्यक्ष होगा CBEO या CBEO इसका अध्यक्ष होता है। सचिव सदस्य संबंधित ब्लॉक संदर्भ व्यक्ति, ब्लॉक संदर्भ व्यक्ति सचिव सदस्य होता है। सदस्य की बात करें तो अध्यापिका एवं वार्डन इसकी सदस्य होती है और एक प्रतिनियुक्ति पर जो प्रधानाध्यापिका लगाई जाती है वो इसकी सदस्य होती है। प्रवेश और संबलन समिति की बात करें तो अध्यक्ष होता है CBEO, सचिव सदस्य होता है संदर्भ व्यक्ति, सदस्य प्रतिनियुक्ति पर नियुक्त प्रधानाध्यापिका और सदस्य होता है अध्यापिका या वार्डन, अध्यापिका एवं वार्डन ये इसके सदस्य होते हैं। तो यह है प्रवेश एवं संबलन समिति। इसके बाद डिटेल से पढ़ लेते हैं KGBV से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारियां। उद्देश्य क्या है? KGBV विद्यालयों का उद्देश्य वंचित वर्ग की उन बालिकाओं को विद्यालय से जोड़ना है जो किन्हीं कठिन परिस्थितियों या दुर्गम वास स्थानों में रहते हुए किसी कारणवश, चाहे वो सामाजिक हो चाहे वो पारिवारिक हो, वो किसी कारणवश विद्यालय में नहीं जा सकी है, विद्यालय वो नहीं जा सकी है किसी कारणवश, ऐसी बालिकाओं को KGBV में जोड़ना। और जिनकी आयु कक्षा में अध्ययनरत बालिकाओं से अधिक हो चुकी है उनको KGBV से जोड़ना। और ऐसी बालिकाओं को निर्धारित ब्लॉक से चयन किया जाएगा और इन विद्यालयों में प्रवेश दिलाए जाने का प्रावधान किया गया है। तो यह KGBV का महत्वपूर्ण उद्देश्य है। बात करते हैं आकस्मिक व्यय। आकस्मिक व्यय हेतु वार्डन को प्रति माह अग्रिम राशि दी जाती है दो हजार रुपये। दो हजार रुपये की राशि प्रति माह वार्डन को अग्रिम राशि दी जाती है। आकस्मिक व्यय परीक्षाएं KGBV में बालिकाओं की मासिक परख, अर्धवार्षिक परीक्षाएं, वार्षिक परीक्षाएं, ये सभी शिविरा कैलेंडर के अनुसार ही संचालित होंगी। बात करते हैं स्टाइफंड की। बालिकाओं को प्रति माह पच्चीस रुपये की सामग्री क्रियात्मक गतिविधियों के लिए मिलती है, जैसे पेंटिंग है, कार्ड मैपिंग है, कशीदाकारी है आदि हेतु पच्चीस रुपये मिलते हैं। ठीक है, और पच्चीस रुपये नगद बालिकाओं की व्यक्तिगत आवश्यकता हेतु देने का प्रावधान किया गया है। पच्चीस रुपये बालिकाओं को मिलते हैं क्रियात्मक गतिविधियों के लिए, जैसे कि पेंटिंग, कार्ड मैपिंग, कशीदाकारी आदि के लिए, और पच्चीस रुपये बालिकाओं को नगद मिलते हैं उनकी व्यक्तिगत आवश्यकताओं के लिए। बात करते हैं प्रिपरेटरी कैंप, तीन दिवसीय होता है। प्रिपरेटरी कैंप में अभिभावक या समुदाय और जिन बालिकाओं का KGBV योजना के प्रति चयन हुआ है उनके अभिभावक सबको यहाँ पर बुलाया जाता है। प्रतिनिधि जो होते हैं उनको बुलाया जाता है। स्थानीय समुदाय, महिला समूह, जनप्रतिनिधि सबको यहाँ पर आमंत्रित किया जाता है। क्यों? क्योंकि अभिभावकों, समुदाय और बालिकाओं का KGBV योजना के प्रति आमुखीकरण एवं उनकी आवासीय विद्यालयों से अपेक्षाएं एवं आशंकाओं के निराकरण हेतु प्रिपरेटरी कैंप आयोजित किया जाता है। तो ये थी केजी KGBV के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारियां। इसके बारे में और जानकारी प्राप्त कर लेते हैं। क्लास छः से आठ के लिए संचालित KGBV राज्य सरकार द्वारा अधिसूचना जारी कर राजकीय बालिका उच्च प्राथमिक विद्यालयों के समकक्ष घोषित किए गए हैं। राजकीय बालिका उच्च प्राथमिक विद्यालयों के समकक्ष इनको घोषित किया गया है। छह जिलों में सौ बालिकाओं के लिए चौदह KGBV अल्पसंख्यक बाहुल्य क्षेत्रों में संचालित हैं, जो मैंने अभी आपको बताया। यदि कोई बालिका गत वर्ष किसी कारण से KGBV छोड़कर चली गई है, ध्यान दीजिए, यदि किसी बालिका ने गत वर्ष KGBV छोड़ दिया है, चली गई है तथा अब वे प्रवेश की इच्छुक है तो उसे प्रवेश दिया जाएगा। यदि किसी बालिका ने गत वर्ष KGBV छोड़ दिया हो और अब वो प्रवेश लेना चाहती है तो उसे प्रवेश दिया जाता है। जो बालिकाएं पहले अन्य KGBV में अध्ययनरत थी और अब वो दूसरे KGBV में प्रवेश लेना चाहती है तो उसे प्रवेश दिया जा सकता है। ऐसी बालिकाएं जो दूसरे KGBV में प्रवेशरत थी और अब अन्य KGBV में प्रवेश चाहती है तो उनको प्रवेश दिया जा सकता है। बात करते हैं KGBV में स्टाफ व्यवस्था किस प्रकार है। इसमें दो प्रकार के कार्मिक होते हैं। पहले कार्मिक प्रतिनियुक्त अध्यापिकाएं, जिनको शिक्षा विभाग प्रतिनियुक्ति पर रखता है, या प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से नियुक्त कार्मिक। मॉडल प्रथम और मॉडल तृतीय की हम बात कर रहे हैं तो पहले मॉडल में पांच शिक्षिकाएं प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से नियुक्त की जा सकती है या पांच शिक्षिकाएं शिक्षा विभाग से प्रतिनियुक्ति पर रखे जाने का प्रावधान किया गया है। पहले मॉडल। तृतीय मॉडल की बात करें तो दो शिक्षिकाएं ये प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से या शिक्षा विभाग द्वारा प्रतिनियुक्त की जा सकती हैं। स्टाफ व्यवस्था की बात करें तो दो प्रकार के कार्मिक होते हैं, प्रतिनियुक्ति पर अध्यापिकाएं और प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से नियुक्त कार्मिक। तो पहले मॉडल की बात करें तो पांच शिक्षिकाएं प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से कार्यरत शिक्षिका को सम्मिलित कर रखे जाने का प्रावधान है। यदि प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से शिक्षिका उपलब्ध नहीं हो पाती है तो शिक्षा विभाग से पांच शिक्षिकाएं प्रतिनियुक्ति पर लगाई जा सकती हैं। मॉडल तृतीय तृतीय की हम बात करें तो दो शिक्षिकाएं जो है प्लेसमेंट एजेंसी के माध्यम से लगाई जा सकती है या शिक्षा विभाग द्वारा उनको लगाए जाने का प्रावधान किया गया है। हम यह बात करते हैं जो स्टाफ व्यवस्था की गई है उनका जो है अतिरिक्त उनको क्या मिलेगा, तो यहाँ हम बात कर रहे हैं उनको आठ प्रतिशत एच आर ए, आठ प्रतिशत उनको एच आर ए की सुविधा उपलब्ध करवाई जाएगी, अर्थात मकान किराया भत्ता आठ प्रतिशत होगा और पंद्रह प्रतिशत उनको हार्ड ड्यूटी अलाउंस दिया जाएगा। प्रतिनियुक्ति पर जो अध्यापिकाएं लगाई जाएंगी उनको आठ प्रतिशत मकान किराया भत्ता तथा पंद्रह प्रतिशत हार्ड ड्यूटी अलाउंस दिया जाएगा। एक अप्रैल 2008, 1 अप्रैल 2008 में कुछ संशोधन किया गया है। ऐसे शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े क्षेत्र जिनमें ग्रामीण महिला साक्षरता दस दर जो है तीस प्रतिशत से कम हो, ग्रामीण महिला साक्षरता दर तीस प्रतिशत से कम तथा शहरी क्षेत्र जिनमें महिला साक्षरता दर तिरपन पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत से कम है, वहाँ पर KGBV खोलने का प्रावधान किया गया है। एक अप्रैल 2008 से ये संशोधन किया गया है, जहाँ पर ग्रामीण महिला साक्षरता दर तीस प्रतिशत से कम है तथा महिला साक्षरता दर शहरों में तिरपन पॉइंट सिक्स सेवन प्रतिशत से कम है, तो ऐसी जगहों पर KGBV खोलने का प्रावधान सरकार द्वारा किया गया है। यहाँ हम जानकारी प्राप्त करेंगे KGBV में नवप्रवेशी बालिकाओं की संबंध में कुछ जानकारी। ब्रिज कोर्स के माध्यम से कक्षा पाँच में उत्तीर्ण बालिकाएं वो प्रवेश ले सकती हैं। ऐसी बालिकाएं जो दस से चौदह आयु वर्ग में आती हैं और वो ड्रॉप आउट है या उनका नाम नहीं लिखा गया है, अनामांकित है, ऐसी बालिकाएं। विशेष आवश्यकता वाली बालिकाएं जो सी डब्ल्यू एस एन में आती हैं, ऐसी बालिकाएं, या एच आई वी या एड्स से ग्रसित माता पिता की बालिकाएं या एच आई वी एड्स से ग्रसित अभिभावकों की बालिकाएं, या ऐसी बालिकाएं जैसे कि विधवा की पुत्री, अनाथ या शारीरिक शोषण की शिकार हैं वो बालिकाएं, या घुमंतु या पलायन परिवार की बालिकाएं, उनको यहाँ पर प्राथमिकता दी जाती है। तो मित्रों, पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल का आइकन को दबाएं ताकि आपको मेरे नई से नई वीडियो के नोटिफिकेशन समय समय पर मिलते रहें।